रवी नाम का एक लड़का दिल्ली की किसी फैक्टरी में सफाई का काम किया करता था। उसके घर से फैक्टरी करीब पाँच किलोमिटर दूर थी। वो हमेशा अपनी साइकिल से ही फैक्टरी जाता था। रोज की ही तरह आज भी वो घर से फैक्टरी के लिए निकला। उसे रास्ते में पढ़ने वाले एक चौराहे पर एक लड़की दिखी, जो उसे गुस्से में घूर रही थी, लड़के ने भी उसे देखा और फिर मुम फेर कर फैक्टरी चला गया। करीब साथ दिन बाद जब रवी फैक्टरी जा रहा था, तो उसे वो लड़की उस जगह पर खड़ी नहीं दिखी, रवी के मन में हुआ कि आखिर क्या हुआ होगा कि वो लड़की वहा नहीं है। चौराहे पर नहीं दिखी, एक दिन जब शाम को वो लड़का घर पहुँचा, तो उसे अपने बेड़ पर एक चिठी दिखी। उसमें लिखा था, मेरा नाम प्रीती है, मैं तुम्हें एक हफ़ते पहले रोज एक चौराहे पर दिखती थी, कल शाम तुम वही पर खड़े होकर मेरा इंतजार करना। उस चिठी में एक फोटो भी थी, जो उसी चौराहे पर खड़ी लड़की से मिलती थी, लड़के के मन में हुआ कि आखिर इसे मेरे घर का पता कैसे मिला होगा और ये चिठी मेरे बेड तक कैसे पहुँची, किसी सोच के साथ वो सो गया, अगले दिन उठकर जब काम में ज पहुच कर उस लड़की का इंतजार करने लगा, काफी देर हो गई, लेकिन वो आई नहीं, रवी इंतजार करके ठक गया था, इसलिए वो घर की और निकल गया, घर पहुचते ही उसने सोचा कि क्यों न चिठी पर लिखे हुए पते पर जाकर ही उस लड़की से मिल लिया ज थी, इसलिए उसने सुबह सुबह उस लड़की के घर जाने की सोची, सुबह होते ही जल्दी तयार होकर रवी चिठी पर लिखे पते पर पहुच गया, वहां जाकर जब उसने घर की घंती बजाए तो एक आदमी बाहर आया, उससे रवी ने कहा कि मुझे प्रीती से मिलना ह यह सुनते ही वह व्यती चौप गया, जवाब में उसने पूछा, क्या प्रीती से मिलना है? उसे मरे हुए तो दो महीने हो गए है, तुम्हें अब उससे क्या काम याद आ गया? यह सुनते ही रवी के होश उर गए, दर के मारे शरीर कामपने लगा, किसी तरह खुद को संभाल कर रवी घर पहुचा और चिठी को जला दिया, उसके मन में कई तरह के सवाल उठने लगे, उसने सोचा कि वो लड़की जो मुझे रोज दिखती थी वो भूत थी, मुझे ए अंजान इनसान के बारे में सोचता था. कहानी से सीख, किसी अंजान इनसान के बारे में सोचना नहीं चाहिए और बिना किसी व्यक्ती की सही जानकारी के उसके घर तो बिलकुल नहीं जाना चाहिए.